गोड़ मानिक्लास आयां देरत पाठक योर मैं टीचर आज हम क्लास पॉर्थ के लिए चेप्टर सेवेंटेर लाइन सेट सेट लाइन और सेट के बारे में बताने जा रहे हैं कोई भी लाइन आप खिशते हैं उसमें पॉइंट की जरुत बते किसी पॉइंट पर से ही हमको ल मईली डार ये हैं पॉइंट इस दो पॉइंट आपके बीच से आपकी लाइन और ये लाइन जो है कर फोता है कि अब लाइन जो है उसमें हम घठा बढ़ा सकते हैं ये हैं और ये हैं इस मेंस आपकी लाइन जो है यह और यह से एक तरफ लेफ्ट में और वी की तरफ राइट में बढ़ाया जा सकता है मेंस इसका यह हुआ कि लाइन का कोई भी एंड़ पॉइंट नहीं है इसको हम लिखेंगे नो एंड़ पॉइंट नहीं होता है इसको हम लाइन को इस धर से अगर आपका लिखा हुआ मिलेगा इसके उपर गुरुत तरफ होगा लिशा में दावगा होगा इसका अबला भी एक लाइन है यह जांदे जब चाहिए कि यह भी लाइन अब लाइन के बाद आपका आता है लाइन सेग्मेंट कि शेकंड लाइन के शेक्मेंट किसी लाइन में से जब हम फोई टोड़ा काट लेते हैं फिक्स लेंद का तो होता है लाइन शिखना है यह हमारी लाइन में उसमें से फड़ा एक और भी काट लिया गया है तो इसकी फिक्स लंबाई होती है जिसे पाई सेंट्रीमेटर सेवन सेंट्रीमेटर नहीं कर सकते हैं इसलिए लाइन सेग्मेंट को हम लिखाते हैं अब लाइन सेग्मेंट के बाद हमारा आपता है थर्ड आपता है रे रे मियंस कीरण यह है कीरण और लाइन सेग्मेंट का मतलब होता है रेखाफेंट कीरण में वान एंड पॉइंट होता है मतलब लाइन सेग्मेंट के लिए विखेंगे की अधिजी इसका वह न है यहां ट anál है यहां और ट गोंड इस में ऊंधा यह दूलिक्ट कोई नहीं है अब किरन में वान इंड पॉइंट नहीं और किरन में वान इंड पॉइंट उटा है वान अग्रण जैसे एसे किरन दिकल्प चल रही है और इस तरह प्राइब का निशान है यह थी है तो यह आगे तक कहा जाए कि कुछ पालम नहीं है उसका पांत नहीं है प्लब एक तरफ एक तरफ एंड पॉइंट है इसका नहीं दिया गया है इसलिए हम इसको नहीं कर सकते हैं अब किरण में हम कोई भी किरण कीचेंगे जैसे एबी हमने निशा और उसके उपर एक तरफ एक तरफ एक तरफ एक तरफ एक तरफ एक किरण कीची गई है उसका वान एंड पॉइंट होता है हमारी पॉइंट हो है यहांपर पॉइंट देगा मीं दोब्पॉइंट के जाओं लिसक हमारी वजारा क्वां इसके अवालिट हो कि लाइन से कोई कोड़ांग काट रहते हैं इसकी लबाई फिक्स होगी तो हमारा लाइन सीग्मेंट होता है उसमें टू एंड पॉइंट होते हैं दोनों तरफ उसको अंत किया जाता है कि तरफी भी कि तरफी तरफी उसको हम राइट या लेफ्ट में आगे पीछे बढ़ा यह सकते हैं अब क्स राहत रहे है देखावों फॉटाаж कि रड़ा मतलब होता है और उसका उन पॉइंट आए इस तरह से हमने ये लाइन के बारे में बताया अब लाइन okay किटने ही होती है की ताहिर्फार लाइन कि ताहिस शाब्साब लाइन नेशनाओ कि टाइज आप लाइन में फार्ष्ट जो एपने धरातल के छैती मलब प्रित्वीं के शबनां तर परड़ कुछा जाता है यह ऐसी लाइन होती है इसको हम कहेंगे और जर्टल लाइब और जर्टल लाइब और जर्टल लाइब शैटी जिसको हम शैटीज कहते हैं अब एक लाइब उपर से निचे आएगे उपर से निचे वाली लाइब को हम कहेंगे वर्टिकल जिसे वुर्वा धर करते हैं वर्टिकल लाइब इसे पुर्द्वा धर लाइब रेखा अब यह दो लाइन है अब इसके बाद हमारा आता है यह जो तिर्शी रेखा ती जाती है जाइब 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 से उसको हम कहते हैं शेलेंटिकल लाइब आप अगी जाए मुटी है कार्पर लाइब जैसे इसको कहते हैं कारव है कर दो रखाए मैं तेड़ी मेरी बाकर रेखा इसको करते हैं इसका नाम है तो बाकर रेखा अब एक टाइप साफ लाइन होती हैं अब उसका सेफ क्या है अब सेफ के बारे बतार चल रहे हैं सेफ के लाइन सिग्मेंट जो आपको दिखाएगा है कि जितना लाइन सिग्मेंट अब सेफ में फर्स बोता है स्रोज सेफ अब सेफ होता है अब सेफ का मतलब है कि हम वोई लाइन से जो भी फीगर हम बना रहे हैं सेफ में में जहां से हम सुरू करते हैं यहां से जुरू किये और वहीं पर उसका एक ले आकर हम केंड करते हैं यहां से जुरू किये थे वहीं पर केंड है में एंड पॉइंट एंड स्टार्ट पॉइंट एंड स्टार्ट पॉइंट ही अधिया हमाना इस्टार्टे अब यहीं मारा जहां से इस्टार्ट होगा वहीं पर केंड होगा तो हमारा नहीं होगा कोई है हम यहां से यहां से यहां गए अब प्रोड पर बाद हमारा आपा है ओपन से वन ते और यह एंड पॉइंट और स्टार्ट को अलग जगह पर घुनी चाहिए दिए हम यहां से रही को अब यह स्टार्ट यहां इस्टार्ट है और सब्सक्राइब तो नुग पॉइंट जगर पर तो जब हमारे स्टार्ट पॉइंट और इंड पॉइंट इस्टार्ट पॉइंट आएंड और आएंड पॉइंट इसटार्ट प्रेंड प्लेश तो हमारे यह ओगा ऑपन से उपन से पीस तब जब दोनों स्टार्ट और एंड दोनों एक साथ नहीं मिलेंगे तमारा दोगें जब कोई भी प्लेस पुला हुआ होता है जैसे हमारा वी है वी में भी एक पुला हुआ है और हमारा यहां है यहां है यह हमारे होते हैं ओपने स्कुणा आउट्वोड से ना मतलब बंद होना चाहिए अब हमने लाइन के बारे में बताया सेव के बारे में बताया अब आपको यह जैसे कोई पुलिगांस है ट्रेंगल्स है आपका इसक्वार है रेट्रेंगल है कुछ भी आप से बनाएंगे तो ओपन या प्रोज होना चाहिए अब है अब हमने आपको पताया पॉइंट बश्ट आपको पॉइंट है फिर आपको दूप में दिया हुआ होगा यह आपका एपी दिया हुआ है तो इसको आप क्या कहें तो यहां पर आपको लिखना अब्लाद रे एक कीरण है अगर यहीं जो दिया हुआ है इसके उपर बनी एक लाइन जोटी सी होगी तो इसको हम कहेंगे यह एपी लाइन सिग्मेंट है आप यहीं डियुक्त पर इस दोनों तरफ एरो है ऐसा हाना हुआ हो तो आप जाम लेना चाहिए यह बी लाइन है यह नहीं होता है आप यहां पर पूएंट पॉइंट है इस दरफ से फॉइंट लाइन लाइन सिग्मेंट एंड लाइन रे इस सब आपको बताया गया इसके बाद आपका आता है तो से प्लोक से आउपेंन यह व्म झालिश पताया यह यह जहां से उ प्रेंट लां इसका वोगा है तो हमारा फुस्त आप जा वए से कंपने साब कтив से को इसबिल करimes प्राद करेंगे ऊंपड़ेंगे वह ऑंड़ तो फो अब वहीं पर ओपन से जो है में से हमारा जहां से हम शुरुगात करते हैं तो अब आरा केंट और इस टार्ट दोनों डिप्रेंट प्लेस होने चाहिए इस डंग से आप उसको ओपन से तरके जैसे हमारा डंग वह तो यह देख रहे हैं क्या है और हमारा इंड यहां तो एक तरफ हमारा खुड़ा हो इसको अब जब यहाद जो अब इसको अब पर उपन प्लेश कहते हैं पर शेप लेंगे ओपन से वाएंड प्लोश चाहिए आप इसके बाद हमें आपको मॉंदा लाएंड लाइज इंप आपका पॉइंट रे ओपन से इसके बारे में बताया अब आता है कि लाइन टाइस आप लाइन क्या है तो हमने आपको एक वर्टेंटल लाइन जो धरातल के समयांतर होगा जिसे वर्टेंटल करते हैं कर्दल लाइन और एक वर्टेंटल होता है जो पुर्द्वादर उपर से विच्छी तरब आती है उसको वर्टेंटल कहेंगे वर्टेंटल लाइन आप इसके बाद हमारा एक होता है स्रेंटिंग लाइन की जो तिर्शी लाइन होती है स्रेंटिंग लाइन आप इसके बाद हमारा होता है एक कर्वड लाइन कर्वड लाइन कि में सब्सक्राइब कर रहे हैं कि बाकर रेका जो होगा उसको हम कर्वड लाइन करते हैं तो कर्वड लाइन आपने पड़ा आप किसी भी लाइन सिग्मेंट से आप कोई भी फीगर बना सकते हैं जैसे आपका बन रहा है है घ्राइब है कि एक कर रहा है अब इसको हम लोडो सिर्थ नहों कि ए चारव से इसका है हम यहां से जहां गए यहां से यहां करें किर आपके हां ते इस स्टार्ट आएड यही पर इस्टार्ट जब सब्सक्द आपके तो हमारा रूप लोगा में अब अब जैसे हमने यहां से फूप किया यहां आए यहां से यहां जाका पड़ गए यहां से इस ताइब और यहां आने के बाद यहां के दोनों जगा पड़ देपरेंट प्लेस तो यह हमारा अब यहां से शुप होगा इसको हम पहेंगे अब हमारा एक फैंगल है यहां से यहां से यहां जाए अब देख रहें यहां से चुप हमारा यहां से चुप है यहां से यहां से यहां जाए यहां से यहां एक और फैंड इसका इसके बाद बाताया लाइं लाइं शिर्मेंट और अबका पारे उसके बाद प्वाइंट यह सब के पारे में बताया गया है इस प्रकार यह आपका लाइन रेंट से यह समाप होता है आप लोग उसको देख से कल लीगी का आगे आगे बता ही कि थैंक्यू